हेलो स्टूडेंट्स, मैं doctor Harish Kumar Sublania, government college Kota. Basic part third के NUCLEAR PHYSICS के बारे में हम पढ़ रहे हैं, जिसकी हमने इससे पहले एलिमेंट्री पार्टिकल्स के बारे में अध्ययन किया था। आज हम इसकी second unit nuclear binding energy के बारे में अध्ययन करेंगे। Nuclear binding energy, नाभिक की परिकल्पना सर्वप्रथम रदरफोर्ड ने की थी। रदरफोर्ड ने एक परमाणु का जो आकार है वो ten to power minus ten metre के केंद्र में एक ten to power minus fourteen metre आकार के नाभिक की प्रस्तावना की थी। और ये माना परमाणु का जो संपूर्ण धन आवेश है वो लगभग संपूर्ण द्रव्यमान के इस पर केंद्रित माना गया है। नाभिक के अवयवों और, और पी प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का कई बार उल्लेख किया गया है, लेकिन नाभिक के अवयवों के बारे में धीरे-धीरे ही ज्ञान प्राप्त हुआ। क्योंकि ये जैसे नाभिक है, इसमें इलेक्ट्रॉन जैसे इसके चारों ओर चक्कर काट रहा है, तो इसमें जो इसका नाभिक है उसका जो संपूर्ण जो द्रव्यमान है उसके केंद्र पर केंद्रित माना गया था। इसमें रेडियो एक्टिव विघटन से ज्ञात हुआ कि रेडियो सक्रिय तत्वों के परमाणुओं में से अल्फा कण जिस पर आवेश किया कि टू इलेक्ट्रॉन्स के बराबर था, द्रव्यमान के कि इसका जो था मास ऑफ हीलियम्स के बराबर था, और बीटा कण जो है जो इलेक्ट्रॉन्स पार्ट कण निकलते हैं वो इस प्रकार से ज्ञात हुआ। इससे ये निष्कर्ष निकाला गया कि संभवतः ये नाभ कण जो है नाभिक में उपस्थित रहते हैं। अल्फा कण नाइट्रोजन नाभिक में प्रवेश कर जाता है, तब एक ऐसा आवेशित कण निकलता है, जैसे अल्फा कण अगर नाइट्रोजन पे इसमें प्रवेश करता है तो एक ऑक्सीजन का नाभिक और प्लस प्रोटॉन इसमें से निकलता है। जैसे अल्फा कण जो है टू हीलियम फोर होता है प्लस सेवन नाइट्रोजन फोर्टीन, तो वो ये रिएक्शन होती है तो इसमें एट ऑक्सीजन सोलह प्लस वन प्रोटॉन्स, जिसकी भेदन क्षमता जो थी वो प्रास अल्फा कण से कहीं अधिक होती है। इस कण पर जो आवेश का जो मान था वो इलेक्ट्रॉन के आवेश के मान के बराबर होता है, और इसका जो द्रव्यमान था वो one point six seven into ten to power minus twenty seven K G होता है। इससे प्रोटॉन कहा गया। नाभिक के अवयवों के रूप में प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन परिकल्पना और इसका अस्वीकरण। सबसे पहले नाभिक के अवयवों में के प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन की परिकल्पना की गई थी। इस परिकल्पना के अनुसार परमाणु का जो नाभिक है वो इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन से मिलकर बना होता है, ये माना गया इस परिकल्पना के अनुसार, जिसमें ए जो है द्रव्यमान संख्या होती है, जे जेड जो है वो परमाणु क्रमांक एटॉमिक नंबर वाले नाभिकों का जो द्रव्यमान है वो ए एम यू तथा आवेश जो है वो जेड ई के बराबर माना गया। मास ऑफ प्रोटॉन जो है वो एक ए एम यू तथा आवेश जो है वो प्लस इलेक्ट्रॉन ई के बराबर, और मास ऑफ जो इलेक्ट्रॉन्स है वो point zero zero five four A M U और आवेश जो इलेक्ट्रॉन पर आवेश है इसके बराबर माना गया है। इस परिकल्पना के अनुसार नाभिक के द्रव्यमान को ए एम यू प्राप्त करने के लिए इसे ए प्रोटॉन होने चाहिए, इसमें ए प्रोटॉन होने चाहिए। ऐसा करने पर इसमें ए ई आवेश हो जाएगा, जबकि नाभिक का जो आवेश है वो जेड ई होता है। अतः नाभिक का सही आवेश ज्ञात करने के लिए इसमें ए माइनस जेड इलेक्ट्रॉन होने चाहिए। इस परिकल्पना के अनुसार एक परमाणु में नाभिक में ए प्रोटॉन तथा ए माइनस जेड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं और इस नाभिक के चारों ओर जो है जेड माइनस ई इलेक्ट्रॉन्स चक्कर लगाते हैं। फॉर एग्जाम्पल हीलियम्स के लिए जो है टू हीलियम्स फोर होता है, जिसकी एटॉमिक नंबर जो है वो दो है और इसका एटॉमिक मास नंबर जो है या द्रव्यमान संख्या जो है वो इसकी चार है, जिसमें कि चार प्रोटॉन और दो इलेक्ट्रॉन होने चाहिए इसके अनुसार। लेकिन के नाइट्रोजन जो है ए इक्वल टू चौदह और जेड इक्वल टू सेवन, इसमें चौदह प्रोटॉन और सात इलेक्ट्रॉन होने चाहिए। चूँकि यह परिकल्पना जो है रेडियो एक्टिव तत्वों से अल्फा तथा बीटा कणों के उत्सर्जन को समझने के लिए एक सरल मॉडल प्रस्तुत करती है। इस परिकल्पना का अस्वीकरण, इसको अस्वीकार किया गया, क्यों किया गया इसको इसका हर नाभिक के कोणीय संवेग की व्याख्या करने में पी माइनस ई इलेक्ट्रॉन्स जो है के असफल नाभिक में कोणीय संवेग पाया जाता है, जिसका सर्वाधिक जो मान है वो जे जेड मैक्सिमम है, वो J H upon two pi के इक्वल होता है, जहाँ जे जो है वो कोणीय संवेग क्वांटम नंबर है। इसमें यदि ए द्रव्यमान संख्या सम हो तो जे का मान शून्य या पूर्णांक होता है, और अगर ए का मान ओड हो तो जे का मान अर्ध पूर्णांक एच क्रॉस बाई टू या three H cross by two होता है। एग्जाम्पल, नाइट्रोजन नाभिक के लिए ए इक्वल टू चौदह जो इवन है इसमें जे पूर्णांक होता है और जे पूर्णांक का जो जे इक्वल टू वन होता है। जे इक्वल टू अगर वन है तो उस स्थिति में प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन परिकल्पना के अनुसार नाइट्रोजन नाभिक के कोणीय संवेग पर विचार करें, तब नाइट्रोजन नाभिक में 14 प्रोटॉन और 7 इलेक्ट्रॉन होने चाहिए। इसके अनुसार प्रोटॉन के लिए जे का जो मान है पूर्णांकी हो या अर्धपूर्णांकी हो तो 14 प्रोटॉन की योगदान एच क्रॉस का पूर्णांकी होगा। किंतु नाभिक में सात इलेक्ट्रॉन भी उपस्थित है। प्रत्येक इलेक्ट्रॉन का जो स्पिन या कोणीय संवेग जो इसका जो जेड घटक थर्ड कंपोनेंट्स है वो plus minus h cross by two होता है। इसलिए इसमें विषम सात इलेक्ट्रॉन्स के लिए कोणीय संवेग का मान अर्धपूर्णांकी ही होगा, h cross by two, three h cross by two E T C. अतः प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन परिकल्पना के अनुसार नाइट्रोजन नाभिक का जे अर्धपूर्णांकी होना चाहिए, जबकि प्रयोगों से जे इक्वल टू वन मेल नहीं खाता है। ऐसे अनेक एग्जाम्पल्स है जिसमें ये विसंगति पाई गई। नाभिक के चुंबकीय आघूर्ण के प्रायोगिक मान से असहमति। एक नाभिक में इसके अवयवों के चुंबकीय आघूर्ण के कारण कुछ परिणामी चुंबकीय आघूर्ण हो सकता है। एक इलेक्ट्रॉन का जो चुंबकीय आघूर्ण है म्यू इलेक्ट्रॉन्स जो है ये E H upon four pi M E होता है, जिसका जो वैल्यू है वो point nine two seven four into ten to power minus twenty three joule per tesla होती है। एम ई जो है यहाँ पर मास ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है। एक प्रोटॉन का जो चुंबकीय आघूर्ण है जिसे म्यू एन कह नाभिकीय मैग्नेट्रॉन कहते हैं, mu N equal to E H upon four pi M P के इक्वल होता है और इसकी जो वैल्यू है वो five point zero five into ten to power minus twenty seven joule per tesla, यानी कि म्यू ई से लगभग क्या है कि एक बटा अठारह सौ छत्तीस गुणा कम होता है। यदि नाभिक की प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन परिकल्पना के अनुसार होती है तो ऐसे नाभिक जिसमें विषम संख्या में इलेक्ट्रॉन होते हैं के लिए चुंबकीय आघूर्ण का जो मान है वो ten to power minus twenty three joule per tesla के इक्वल होता है कि कोटि का प्राप्त होना चाहिए, जबकि वास्तविक प्रयोगों से जो है नाभिकीय चुंबकीय आघूर्ण सदैव म्यू एन की कोटि का पाया जाता है। इस प्रकार भी इस परिकल्पना को कह के अस्वीकार किया गया। थर्ड इसमें है अनिश्चितता सिद्धांत के अनुसार नाभिक में इलेक्ट्रॉन की उपस्थिति असंभव है। क्वांटम यांत्रिकी के अनुसार किसी कण की स्थिति में अनिश्चितता डेल्टा एक्स, तब उसके संवेग में जो अनसर्टेनिटी है वो डेल्टा पी होगी। तो हाइजेनबर्ग के अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल के अनुसार delta x delta P equal to h cross के बराबर होती है। तो इस स्थिति में यदि नाभिक में इलेक्ट्रॉन की उपस्थिति मान लें तो इलेक्ट्रॉन की स्थिति में अनिश्चितता जो है नाभिक के आकार की कोटि की होनी चाहिए। डेल्टा एक्स जो है वो ten to power minus four metre के आकार का होना चाहिए। किंतु इस सिद्धांत के अनुसार नाभिक में स्थित जो है इलेक्ट्रॉन्स के समय की जो अनसर्टेनिटी है वो डेल्टा पी इक्वल टू के है H cross upon ten to power minus fourteen, तो ये ten to power minus twenty joule into second per metre के इक्वल पाई जाती है। तो इलेक्ट्रॉन का संवेग इसके इसके अधिकतम कोटि का मान लिया जाए तब नाभिकीय आकार से परिबद्ध इलेक्ट्रॉन का संवेग जो है वो ten to power minus twenty joule second into per metre per metre होता है। जैसे इलेक्ट्रॉन की इसमें ऊर्जा की बात करते तो ये E equal to under root P square C square plus M square C की पावर फोर, और इसकी अगर वैल्यू निकालते हैं तो ई इक्वल टू हमारे पास जो वैल्यू आती है वो आती है ten twenty mega electron volt. इस परिणाम के अनुसार जो है नाभिक में इलेक्ट्रॉन की उपस्थिति मान लें तब इसकी ऊर्जा 20 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट होनी चाहिए। यदि ऐसे इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन नाभिक में बीटा डिके में करता है तब बीटा डिके में प्राप्त इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा भी इसी कोटि की होनी चाहिए। लेकिन रेडियो एक्टिव तत्वों के विघटन से प्राप्त इलेक्ट्रॉन की जो ऊर्जा है वो चार मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट से अधिक नहीं पाई गई है। यह विसंगति भी इस इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन जो इसकी परिकल्पना है उसको क्या कि संभावनाओं को नकारती है। इसके कुछ अदर तर्क हैं। प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन परिकल्पना के विरुद्ध कुछ अन्य तर्क भी हम दिए जा सकते हैं इसमें। प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन परिकल्पना के अनुसार जो है नाइट्रोजन नाभिक में चौदह प्रोटॉन और सेवन इलेक्ट्रॉन्स अर्थात इक्कीस फर्मियंस होने चाहिए। इस कारण यह फर्मी डिराक स्टैटिस्टिक्स का पालन करना चाहिए, परंतु जे इक्वल टू वन होने के कारण यह बोस आइंस्टीन सांख्यिकी का पालन करते हैं। इस कारण भी इस परिकल्पना को नकारा जा गया। कोई भी कण अपनी कॉम्पटन वेवलेंथ जो है lambda equal to H cross H upon M C जो है से कम क्षेत्र में परिबद्ध नहीं हो सकता। लैम्डा इक्वल टू ये वैल्यू अपने पास रखते हैं तो इसकी वैल्यू आती है two point four into ten to power minus twelve metre, यानी कि टू फोर्टी फोर फर्मी। जबकि नाभिक का व्यास कुछ फर्मी ही होता है, इस कारण इस परिकल्पना को क्या कि ये जो इलेक्ट्रॉन है नाभिक में बद्ध अवस्था में नहीं हो सकता। पाउली के अनुसार बीटा डिके में इलेक्ट्रॉन के साथ एक न्यूट्रिनो, एंटी न्यूट्रिनो भी उत्सर्जित होता है। प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन परिकल्पना में एंटी न्यूट्रिनो की व्याख्या नहीं कर सकती।
बीटा डीके दो प्रकार के होते हैं। बीटा डीके में इलेक्ट्रॉन्स का उत्सर्जन होता है, बीटा प्लस में पॉजिट्रॉन का उत्सर्जन होता है। इसके अनुसार ई प्लस यानी पॉजिट्रॉन को नहीं समझा पाया। यदि यह मान ले कि नाभिक में इलेक्ट्रॉन की भांति पॉजिट्रॉन भी उपस्थित रहता है, तब नाभिक में electron E minus E plus pair का जो विनाश है, पेयर प्रोडक्शन में एन एनहिलेशन होकर ऊर्जा प्राप्त होती है, परंतु वास्तव में ऐसा नहीं होता है। तो इस प्रकार इसमें प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन की परिकल्पना है वो इन तर्कों से कह के अस्वीकार की गई। नाभिक की रचना का प्रोटॉन न्यूट्रॉन सिद्धांत। चैडविक ने 1932 में न्यूट्रॉन की खोज की थी, जिस पर आवेश का जो है, इस पर आवेश का जो मान है वो शून्य और मास ऑफ न्यूट्रॉन जो है वो एक ए एम यू अर्थात प्रोटॉन के द्रव्यमान के बराबर, और इसकी जो स्पिन है वो H cross by two. Proton की भांति न्यूट्रॉन की स्पिन क्वांटम नंबर जो है वो वन बाई टू होती है। प्रोटॉन का जो चुंबकीय आघूर्ण है वो two point seven nine three mu N तथा न्यूट्रॉन के लिए चुंबकीय आघूर्ण जो है mu N equal to minus one point nine one three mu N के इक्वल होता है, जहाँ म्यू एन जो है नाभिकीय मैग्नेटॉन है। न्यूट्रॉन की खोज के पश्चात बाद हाइजेनबर्ग ने यह धारणा प्रस्तुत की कि नाभिक की रचना प्रोटॉन और न्यूट्रॉन से मिलकर बनी हुई है। इसे प्रोटॉन न्यूट्रॉन सिद्धांत कहते हैं। ए द्रव्यमान संख्या, जेड परमाणु क्रमांक और ए माइनस जेड न्यूट्रॉन माने गए इसमें। अगर एग्जाम्पल्स के रूप में देखते हैं तो नाइट्रोजन नाभिक के लिए जो है सेवन नाइट्रोजन चौदह, जहाँ पर चौदह जो है ए इक्वल टू चौदह है, जेड इक्वल टू हमारे पास के सात है तथा सात इसमें न्यूट्रॉन होते हैं, ये माना गया। तो यह सिद्धांत नाभिक के कोणीय संवेग चुंबकीय आघूर्ण अनिश्चितता सिद्धांत पर स्वीकार्य हुआ। नाभिकीय कोणीय संवेग के प्रायोगिक मान से सहमति, अगर इसकी सहमति की बात करते हैं तो प्रोटॉन न्यूट्रॉन की जो स्पिन है वो वन बाई टू होती है। नाभिक में द्रव्यमान संख्या जो है प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन की संख्या के इक्वल होती है। अगर ए द्रव्यमान संख्या ए सम है तो कोणीय संवेग जो है वो शून्य या पूर्णांक होता है, और ए अगर विषम है तो कोणीय संवेग जो है वो एच बाई टू यानी एच क्रॉस का विषम अर्ध गुणांक होता है। एग्जाम्पल्स के रूप में अगर देखते हैं तो नाइट्रोजन में ए इक्वल टू चौदह है तो प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन क्या है सम है इसमें, तो इसका क्या है पूर्ण गुणक जो है इसके लिए जे इक्वल टू क्या है वन पाया जाता है। नाभिक में न्यूट्रॉन की उपस्थिति और अनिश्चितता सिद्धांत से प्राप्त निष्कर्ष में सहमति की बात करते हैं तो इसके रूप अगर आप देखोगे तो नाभिक में स्थित न्यूट्रॉन की स्थिति में अनिश्चितता की जो कोटि है वो डेल्टा एक्स इक्वल टू के नाभिक का व्यास, नाभिक का व्यास क्या है ten to power minus fourteen metres. तो इसमें मोमेंटम की जो अनसर्टेनिटी है डेल्टा पी इक्वल टू वो H cross by delta X ten to power minus thirty four upon ten to power minus fourteen equal to लगभग इक्वल है जो है ten to power minus twenty joule second per metre. Neutron की ऊर्जा की बात करते हैं तो E equal to under root P square C square plus M square C की पावर फोर। तो इसमें अगर पी सी इनकी वैल्यू अगर हम रखते हैं इसमें, तो इसकी जो वैल्यू रखने पर क्या इसमें प्रथम पद इसका के नेगलेक्ट मान लेते तो ई इक्वल टू लगभग के एम सी स्क्वायर के बराबर होती है, जो कि बहुत ही कम होती है, जहाँ के इक्वल टू क्या है कि E minus M C square होती है। नाभिक के चुंबकीय मान से सहमति, प्रोटॉन न्यूट्रॉन का चुंबकीय आघूर्ण म्यू एन जो है वो five into ten to power minus twenty seven joule per tesla कोटि का होता है। नाभिक में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन से मिलकर बना है तो चुंबकीय आघूर्ण भी क्या है कि म्यू एन कोटि का होना चाहिए। प्रयोगों से इस तथ्य की भी पुष्टि हो गई है। इसके कुछ अदर तर्क जो है वो इस प्रकार से हैं कि न्यूट्रॉन का जो आकार तथा द्रव्यमान प्रोटॉन का आकार तथा द्रव्यमान के लगभग बराबर होता है, इस कारण नाभिक में प्रोटॉन के साथ न्यूट्रॉन होना संभावित है। न्यूट्रॉन की कॉम्पटन वेवलेंथ जो है वो lambda equal to H upon M C जो वो के वन पॉइंट थ्री फर्मी के इक्वल होती है। अतः न्यूट्रॉन जो है नाभिक में बद्ध रह सकता है, बाउंड रह सकता है। इसी प्रकार अगर इसमें क्या है कि इसमें बीटा डीके की बात करते हैं तो बीटा डीके जो है न्यूट्रॉन से प्रोटॉन में कन्वर्ट हो रहा है या बीटा पॉजिटिव डीके जो है वो प्रोटॉन से न्यूट्रॉन में डीके हो रहा है। इस स्थिति में ये इस प्रकार से इक्वेशन हमें प्राप्त होती है। अल्फा कण जो है वो two proton plus two neutron का बना हुआ है, अतः नाभिक में उपस्थित प्रोटॉन न्यूट्रॉन से इस प्रकार का संगठित कण टू प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन जो है उत्सर्जित हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल, एक नाभिक का परमाणु क्रमांक ग्यारह और द्रव्यमान संख्या तेईस है, तो इस नाभिक में उपस्थित प्रोटॉन न्यूट्रॉन इलेक्ट्रॉन की संख्या बताइए। इस क्वेश्चन को क्या क्या आप सॉल्व करके देख सकते हो। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।